हेलो स्टॉकियन, मैं हूं Mohit Pathak, founder Stockia, and thank you for watching this video. और अगर आप इस वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल से पहली बार जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। शेरखान के एप्लीकेशन ने अपडेट किया हुआ है, वहाँ पे कुछ और भी फीचर्स आए हुए हैं जो कि आपको ऑप्शंस ट्रेडिंग में यानी इंडेक्स ट्रेडिंग में, निफ्टी बैंक निफ्टी ट्रेडिंग में बहुत ही ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं। सो उनके बारे में मैं आपको अपडेट देने वाला हूँ और ये प्रॉपर एक वीडियो बन रहा है। बट आपको एक इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहूँगा, अगर आप शेरखान के क्लाइंट हो, इंडिया के किसी भी कोने से हो या फिर दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हुए हो, और आपको अगर शेरखान से कोई दिक्कत है या फिर कोई सोल्यूशन नहीं मिल रहा है, आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं भी शेरखान लिमिटेड का सब ब्रोकर हूँ, सूरत में रहता हूँ और शेरखान की फ्रेंचाइजी है मेरे पास। पहले मैं शेरखान का एम्प्लॉय था, फिर फ्रेंचाइजी ले ली। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है शेरखान रिलेटेड तो आप मुझे इस नंबर पर कॉल कर सकते हो, मैं आपको हेल्प करूँगा। ये बात एकदम याद रखिए। ओके, बस कहाँ ये रहा। ओके, सो आप ये नंबर, ये मेरा, इस नंबर पे आप मुझे कॉल करेंगे तो आपको हेल्प कर दी जाएगी। WhatsApp पे आप कर सकते हो या फिर डाउट्स पूछ सकते हो, कोई भी क्वेरी आपकी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। अगर आपको मुझसे कुछ सीखना है तो मेरे हर महीने नई बैचेस चलती रहती हैं, सो आप उसके लिए भी इंक्वायरी कर सकते हो अगर आपको मुझसे सीखना है तो। ओके, सो चलिए सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ आपको अभी हमारे इसमें अपडेट क्या आई हुई है, जो हमारा शेरखान का एप्लीकेशन उसमें अपडेट कौन सी है। और एक उसके पहले मैं आपको ये भी बता दूँ, इन्फॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है ये चीज़। देखिए, मैंने शेरखान रिलेटेड चाहे मोबाइल एप्लीकेशन हो चाहे ट्रेड टाइगर हो, उनसे रिलेटेड मैंने बहुत से वीडियोस बनाए हुए हैं। तो आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आप मेरे चैनल पे जाइएगा, फिर प्लेलिस्ट वाले सेक्शन पे जाइएगा और प्लेलिस्ट वाले सेक्शन के बाद आप यहाँ पे जाइए नीचे, तो आपको काफ़ी कुछ मिलेगा। ये रहा ट्रेड टाइगर, तो ट्रेड टाइगर से जुड़े हुए तेरह वीडियो है, total A to Z knowledge है। उसके बाद आप नीचे जाओगे तो मोबाइल एप्लीकेशन है, तो मोबाइल एप्लीकेशन मतलब शेरखान से जुड़ा हुआ जो भी प्रॉब्लम है हर किसी का वीडियो मैंने यहाँ पे बना रखा है। सो आप प्रॉपर अपने ज़रूरत का वीडियो देख लीजिए या फिर सब बार बार से देख लीजिए तो आपको आ जाएगा कि आप कैसे उसका हेल्प कर सकते हो और उसकी हेल्प ले सकते हो। <clears throat> चलिए अब मैं शुरू करता हूँ अपने अपडेट के बारे में। तो दो तीन चीज़ें अपडेट हैं। जैसे सबसे पहले आप अगर यहाँ पे ओवरव्यू पे क्लिक करोगे तो आपको पता चलेगा कि फीचर क्या है। यहाँ पे देखिए ये ओवरव्यू है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको पता चलेगा। यहाँ पे देखिए अब ये अपडेट काफ़ी हुआ है, यहाँ पे इक्विटी का सेक्शन है, यहाँ पे ट्रांसफर फंड है, रिसर्च है, बट मैं सिर्फ डेरिवेटिव वाले सेक्शन के लिए आपको वीडियो बना रहा हूँ जो कि option chain आपको दिखाएगा और बहुत यूनिक है, हेल्पफुल है। और इंडिया में ये जो फीचर है, ये वाला फीचर इंडिया में कोई भी ब्रोकर नहीं है जो अभी प्रोवाइड कर रहा है, और ये चीज़ आपको बाहर फ्री में नहीं मिलेगी। सो ये बेनिफिट आप लीजिएगा। तो पहली चीज़ आप डेरिवेटिव में आ जाइए और डेरिवेटिव में जब आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे चीज़ें दिखेंगी। डेरिवेटिव का ओवरव्यू है, यहाँ पे option chain है, इसको आप क्लिक कर सकते हो, या फिर इसी चीज़ को आप बीच में भी कहीं मतलब उसको यूज़ कर सकते हो। जैसे इसके ऊपर ये निफ्टी है, इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखो एडवांस option chain, तो दोनों चीज़ें एक ही हैं।
चाहे आप वहाँ से देखो चाहे उस स्टॉक के ऊपर क्लिक करके देखो, सेम है दोनों चीज़ें। ओके, अब चलिए एक दूसरी अपडेट भी ये है कि आप अगर नीचे यहाँ पे देखो ट्रेड कोड दिया हुआ है, यहाँ पे देखो ट्रेड कोड, जैसे आपको निफ्टी बैंक निफ्टी में कोई ऑर्डर प्लेस करना है या फिर ऑप्शन में ट्रेड करना है तो आप सिंपली दो रास्ते हैं। पहला, आप यहाँ पे निफ्टी के ऊपर क्लिक कर सकते हो और यहाँ पे एडवांस ऑप्शन चेन पे जा सकते हो और यहाँ पे देखो ये सब स्ट्राइक प्राइस है, तो जो भी कॉल और पुट आपको लेना है तो लेफ्ट साइड कॉल है और राइट साइड पुट है, आप बाई कर सकते हो उनके ऊपर क्लिक करके सिंपली। ओके, उनके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पे आप बाई कर सकते हो। ये तो एक नॉर्मल प्रोसेस हुआ। दूसरा, आप चाहो तो स्ट्राइक प्राइस डायरेक्ट सर्च कर सकते हो, तो ये फीचर अभी अभी आया हुआ है, तो आप इसके ऊपर क्लिक करो। यहाँ पे देखिए ट्रेड कोड, ओके, यहाँ पे ये देखिए ट्रेड कोड है, यहाँ पे ट्रेड कोड पे इस पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे डायरेक्ट अगर किसी भी स्क्रिप्ट का नाम लिखेंगे तो आ जाएगा, या फिर उसके स्ट्राइक के प्राइस, जैसे लेट से मुझे सत्रह हज़ार दो सौ का पुट लेना है तो मैं सिंपली क्या सर्च करूँगा, मैं सर्च करूँगा निफ्टी सत्रह हज़ार दो सौ, थोड़ा सा स्पेस के साथ seventeen thousand two hundred, seventeen thousand two hundred. तो यहाँ पे देखो अलग अलग स्ट्राइक्स आ गए, जैसे कि दूसरे ब्रोकर्स के प्लेटफॉर्म में होता है, आपको पता है। तो यहाँ पे देखिए सोलह मार्च की, तो आप एक्सपायरी भी जरूर देखिए, ओके, आप एक्सपायरी भी जरूर देखिए कौन सी एक्सपायरी के लिए आपका बता। तो यहाँ पे सोलह मार्च, तेईस मार्च, सो जो भी एक्सपायरी आपको बाई करना है आप उसको बाई कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए कॉल है सात रुपये का और पुट है दो सौ तैंतीस रुपये का। तो मुझे पुट बाई करना है तो मैं सिंपली पुट पे क्लिक कर सकता हूँ, या फिर मैं यहाँ पे और स्पेस दे करके पी ई सिर्फ लिख सकता हूँ। ओके, सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड का पी, यहाँ पे देखो पी है, तो आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे बाई कर सकते हो इसके ऊपर क्लिक करने पे। ये चीज़ ध्यान दीजिए। यहाँ पे देखिए आपका आ रहा है सत्रह हज़ार दो सौ का पुट ऑप्शन, एक्सपायरी आपकी है, सो यहाँ से भी आप बाई कर सकते हो। ओके, तो ये एक नया फीचर है, मैंने कहा अपडेट दे दूँ। बट अब मैं आता हूँ अपने मेन पॉइंट पे जिसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो वीडियो मैं बना रहा हूँ एडवांस ऑप्शन चेन, तो उसमें कुछ फीचर्स हैं आपको याद करने पड़ेंगे और समझने पड़ेंगे, कैसे आपको हेल्पफुल रहेंगे आप उसको मैं बताता हूँ। तो सिंपली मैं निफ्टी के ऊपर क्लिक करता हूँ और एडवांस ऑप्शन चेन के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब देखिए आप यहाँ पे नीचे, पहले तो आप इसको समझो, यहाँ पे एक वॉल्यूम का पैनल है, यहाँ पे एक ओआई का पैनल भी है, और यहाँ पे फिर आपका देखिए यहाँ पे ओआई एनालिसिस है, यहाँ पे आईवी है, यहाँ पे ग्रीक्स है। तो ये क्या है, पहले मैं आपको इसका अपडेट दे दूँ। तो देखिए वो ओआई, अब ओआई का मतलब है कि यहाँ पे आपको ओपन इंटरेस्ट दिखेगा। तो लेफ्ट साइड में देखिए ओआई है, मतलब कि सोलह हज़ार आठ सौ पचास की जो कॉल स्ट्राइक है उसमें सड़सठ हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। सत्रह हज़ार का जो पुट है स्ट्राइक, सत्रह हज़ार का जो स्ट्राइक प्राइस है उसके कॉल में सिक्सटी सिक्स लाख का, सिक्सटी सिक्स लाख, सिक्सटी थ्री लाख का ओपन इंटरेस्ट है, और यहाँ पे पुट में फोर्टी एट लाख का ओपन इंटरेस्ट है। तो ये आपको पता चलेगा। अब कुछ लोग बोलेंगे सर जी इसका इस्तेमाल क्या है, तो इसका इस्तेमाल यह है कि जिस पुट साइड में, जिस पुट की स्ट्राइक में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है वो सपोर्ट का काम करती है, और जिस कॉल के स्ट्राइक में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है वो रजिस्टेंस का काम करती है। ओके, ये चीज़ एक बेनिफिट हो गया। तो ये पहले बेसिस पे। दूसरा कि अब किसी का कम हो रहा है, तो अगर इसका ओपन इंटरेस्ट पुट का कम हो रहा है तो इसका मतलब मार्केट नीचे जा सकता है, और अगर कॉल का कम हो रहा है तो इसका मतलब मार्केट ऊपर जा सकता है। तो ये एक यूज़ है, आप इसको थोड़ा वॉच करिए। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे आपका OI है, यहाँ पे ऑप्शन के प्रीमियम आपको दिए हुए हैं और यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस दी हुई है, लेफ्ट साइड कॉल है और राइट साइड पुट है। तो ये एक बेनिफिट हो गया। अब इसके आगे यहाँ पे देखिए तीन लाइन है, ये तीन लाइन है, आप इस पर अगर क्लिक करोगे तो तीन लाइन पे आप देखो यहाँ पे चेंज रुपीज़ में, तो यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है ये चेंज इन रुपीज़ में है। तो मतलब कि ये जो पुट है आपका ये बाईस रुपये बढ़ा हुआ है पिछले दिन से आज के दिन में, तो ये रुपीज़ टर्म में बढ़ा हुआ है। तो आपको ये देखने को मिले, मैं रुपी टर्म ही यूज़ करता हूँ क्योंकि हमें पता चलेगा कि, कि पुट जो प्रीमियम है वो कितना बढ़ा या फिर घटा है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखो जैसे कि सत्रह हज़ार एक सौ का जो कॉल का प्रीमियम है वो फिफ्टी नाइन रुपीज़ डाउन हुआ है। ओके, कल की प्राइस से आज फिफ्टी नाइन रुपीज़ डाउन है और ये सत्रह हज़ार एक सौ अगर पुट में देखूँ तो ये थर्टी सेवन रुपीज़ ऊपर है। आप इसको रुपीज़ टर्म में यूज़ करो, ये बेस्ट है। आप अगर परसेंटेज टर्म में देखना चाहते हो तो आप यहाँ पे परसेंटेज पे क्लिक करोगे तो ये देखो अब परसेंटेज टर्म में आ गया, तो कितना ऊपर नीचे हुआ है। तो मैं रुपी टर्म में यूज़ करता हूँ क्योंकि वो मेरे लिए ज़्यादा यूज़फुल रहता है। ओके, तो ये चीज़ होती है, आप इसका यूज़ कर सकते हो। यहाँ से जो भी स्ट्राइक आपको समझ में आए वहाँ से ट्रेड कर सकते हो। इसके बाद अगर मैं वॉल्यूम पे चलूँ तो देखो वॉल्यूम में आपको यहाँ पे दिखेगा जहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम होगी वहाँ पे वॉलेटिलिटी और वहाँ पे एक तरीके से मूवमेंट बहुत ज़्यादा हो रही है। जैसे अगर मैं यहाँ पे दिखाऊँ आपको तो देखिए दस करोड़ का यहाँ पे वॉल्यूम है, यहाँ पे देखिए तेईस करोड़ की वॉल्यूम है सत्रह हज़ार एक सौ पे और सत्रह हज़ार पे कॉल में दस करोड़ की वॉल्यूम है। और पुट में अगर देखो तो ये कॉल में देखो सेवनटीन थाउजेंड में सेवेंटी टू, सेवनटीन थाउजेंड के पुट में थर्टी टू मतलब बत्तीस करोड़ का यहाँ पे आपका थर्टी टू करोड़ का यहाँ पे वॉल्यूम है। तो वॉल्यूम जितनी ज़्यादा रहेगी वहाँ पे उतना ज़्यादा एक्टिव वहाँ पे ट्रेड हो रहे हैं। ओके, अब अगर मैं निकालूं तो भाई सबसे ज़्यादा कहाँ पे ट्रेड हो रहा है, तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे ट्रेड हो रहा है। आप यहाँ पे जरा ध्यान दो, सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड को देखो तो यहाँ पे सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड की जो स्ट्राइक है इसमें तेईस करोड़ मिलेगा कॉल की साइड और यहाँ पे अट्ठाईस करोड़ मिलेगा पुट की साइड। अगर दोनों को मिलाऊं तो सबसे ज़्यादा होगा। सो इसका मतलब है कि सबसे ज़्यादा एक्टिवली जो काम हो रहा है वो सत्रह हज़ार एक सौ के स्ट्राइक में हो रहा है, कॉल में भी और पुट में भी। ये बेनिफिट एक मिलेगा। तो यहाँ से अब अगर आपको स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करें तो आप इसी स्ट्राइक को सेलेक्ट करोगे क्योंकि यहाँ पे वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा मिलेगी और यहाँ पे आपको मूवमेंट अच्छी खासी मिलेगी। तो ये एक इसका इस्तेमाल है। उसके बाद ओ आई एनालिसिस में चलता हूँ। अब ओ आई एनालिसिस जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दिखाएगा कि इसमें क्या हो रहा है। तो यहाँ पे देखो short built up, short built up, short built up, यहाँ पे देखो long built up, short built up, short built up, short covering. अब ये क्या है देखो, अब यहाँ पे पॉइंट आप इसको समझो, ये जो है ना ये एक रूल है जो कि मैं अपनी क्लासेस में सिखाता हूँ। अगर आपको इससे सीखना है, ये एनालिसिस करनी सीखनी है, सो अगली बैच मेरी जो है पाँच अप्रैल को चालू हो रही है। और आप अगर ये वीडियो पाँच अप्रैल के बाद देख रहे हो तो जब भी देख रहे हो आप मुझे एक बार मेरे मैसेज पे WhatsApp पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। सो जो भी अगली बैच होगी आपको मैं अपडेट कर दूंगा, तो आप उसको देख लोगे। बाय the way आप अगर ये पाँच अप्रैल के पहले वीडियो देख रहे हो तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, बहुत ही नॉमिनल फीस है। अगर आपको उसकी डिटेल चाहिए तो आप मुझे मैसेज करिएगा मेरे नंबर पर WhatsApp, आपको डिटेल मिल जाएगी।
अब देखो इसका बेनिफिट क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको चूंकि वीडियो बना रहा हूँ तो आपको बता ही देता हूँ। देखो पहला पॉइंट है शॉर्ट बिल्टअप। तो शॉर्ट बिल्टअप और लॉन्ग बिल्टअप हमें नहीं देखना है, हमें सिर्फ और सिर्फ देखना है शॉर्ट कवरिंग। किसको देखना है? अगर हम यहाँ से देख रहे हैं तो हमें शॉर्ट कवरिंग देखनी है। सो जहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हो रही है, चाहे कॉल हो चाहे पुट हो, शॉर्ट कवरिंग अगर हो रही है तो उसी डायरेक्शन में हमें ट्रेड करना है। जैसे अगर पुट में शॉर्ट कवरिंग हो रही है तो हमें पुट साइड ट्रेडिंग करनी है, अगर कॉल में शॉर्ट कवरिंग हो रही है तो हमें कॉल साइड ट्रेडिंग करनी है। ये मैं एक बोनस पॉइंट आपको बता दे रहा हूँ जो कि मैं अपने कोर्सेज में सिखाता हूँ, बट यहाँ पे चूंकि वीडियो बना रहा हूँ इसलिए आपको मैं फ्री में बता दे रहा हूँ। इसके लिए लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा इस वीडियो के। सो पॉइंट है आपको ये देखना है कि शॉर्ट कवरिंग कहाँ पे हो रही है। तो यहाँ पे देखो शॉर्ट कवरिंग चालू हुई थी सत्रह हज़ार के स्ट्राइक प्राइस में, सत्रह हज़ार पचास के स्ट्राइक में, सत्रह हज़ार एक सौ के स्ट्राइक में, नहीं एक सौ के स्ट्राइक में लॉन्ग बिल्टअप था, एक सौ पचास में शॉर्ट कवरिंग थी और दो सौ में लॉन्ग बिल्टअप था। सो जहां पे शॉर्ट कवरिंग हो रही है उस स्ट्राइक पे आप बाई कर सकते हो, या फिर अगर मार्केट उस स्ट्राइक के पास जा भी रहा है तब भी आप वहां पे बाई कर सकते हो। जैसे लेट से मार्केट सत्रह हज़ार दो सौ पचास या फिर यहाँ पे दो सौ, ये एक सौ पचास है तो एक सौ पचास के नीचे है और जैसे ही एक सौ पचास के पास आए तो आप वहाँ पे ट्रेड कर सकते हो कोई भी रिवर्सल देख करके। लेकिन आप एनालिसिस करना खुद की, ये मेरे कहने पर ट्रेड मत करना, मैं आपको नॉलेज के लिए दे रहा हूँ, ये कोई टिप या फिर Advisory नहीं है। तो ये हो गया ओ एनालिसिस का यूज़। अब बोलोगे सर जी तो फिर शॉर्ट बिल्टअप का मतलब क्या है? देखो ऑप्शंस हैं तो इसके पूरे लॉजिक अलग ही होते हैं, बट मैंने आपको पॉइंट बता दिया, आप उसी पे यूज़ करो, बाकी सब चीज़ें छोड़ दो। तो सिंपली शॉर्ट कवरिंग देखना है, शॉर्ट कवरिंग जिस साइड ज़्यादा हो रही है उसी डायरेक्शन में आपको ट्रेड करना है। शॉर्ट कवरिंग अगर पुट साइड ज़्यादा हो रही है तो आपको नेगेटिव ट्रेड करना है, यानी बेरिश ट्रेड करना है, यानी पुट में ट्रेड करना है। चाहो तो पुट बाई कर लो, चाहे तो कॉल शॉर्ट कर दो। और अगर शॉर्ट कवरिंग आपकी कॉल साइड हो रही है तो आपका वहाँ पे बुलिश ट्रेड करना है। इसके बाद आईवी, देखो आईवी का बड़ा फैक्टर होता है, कुछ लोग आईवी को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं अच्छे तरीके से, और जो शॉर्ट सेलर्स होते हैं वो आईवी को बहुत अच्छे से यूज़ करते हैं। बट फिलहाल मैं आपको आईवी का एक लॉजिक बता दे रहा हूं जो आपको इस्तेमाल में आएगा। एक सिंपल सी बात रखो, हाई आईवी का मतलब क्या है, वहां पे वॉलेटिलिटी बहुत हाई है, ओके। तो इसका मतलब कि उस स्ट्राइक प्राइस में, उस प्रीमियम में पर्टिकुलर, चाहे कॉल हो चाहे पुट हो, सबके लिए ये रूल सेम होगा। ज़्यादा आईवी हाई होगा तो इसका मतलब उसमें वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होगी, ओके। सो हमेशा कभी भी वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा नहीं रह सकती, वॉलेटिलिटी कूल डाउन होती है, ओके। तो एक चीज़ याद रखो, जब भी कभी आईवी 25 के ऊपर निकल जाए किसी भी स्ट्राइक में, अगर आईवी 25 के ऊपर है तो आप वहां पे बाई मत करना ऑप्शन को, मैं रूल बता दे रहा हूं, ओके। ऑप्शंस को बाई मत करना। बाकी आप किसी का वीडियो देख सकते हो टेलीग्राम पे या फिर यूट्यूब पे, तो आपको मिल जाएगा। आप सिंपली जब भी किसी भी स्ट्राइक का आईवी, यहाँ पे देखो आईवी दिया हुआ है, यहाँ पे जैसे इसका आईवी है बीस, यहाँ पे सत्रह हज़ार का आईवी है, कॉल का सत्रह पॉइंट चौवन, सेवनटीन पॉइंट फिफ्टीन, यहाँ पे नाइनटीन। सो पच्चीस के ऊपर अगर आईवी निकले तो ये मेरा मानना है, मैं वहां पे बाई नहीं करता ऑप्शन, बल्कि उसकी जगह पे सेल करता हूं। कैसे? लेट से मेरा बुलिश व्यू है, तो बुलिश व्यू होने के नाते मैं क्या करूंगा, कॉल बाई करूंगा। तो मैं देखूंगा कि जिस स्ट्राइक का मैं कॉल बाई कर रहा हूं वो स्ट्राइक का आईवी क्या है। अगर आईवी 25 के ऊपर है तो मैं कॉल ऑप्शन बाई नहीं करूंगा, उसकी जगह पर मैं पुट ऑप्शन को सेल कर दूंगा। समझ गए बात? तो ऐसे मैं यूज़ कर सकता हूं। अगर बुलिश ट्रेड है तो, बेरिश है तो फिर मैं कॉल को सेल करूंगा, पुट को बाई नहीं करूंगा। तो आईवी का ये इस्तेमाल होता है। आईवी का यूज़ ज़्यादा, आईवी मतलब वहाँ पे वॉलेटिलिटी ज़्यादा। आईवी हमेशा लो होनी चाहिए तो वो बायर के लिए अच्छी होती है, और हाई होनी चाहिए तो वो सेलर के लिए अच्छी होती है। उसके बाद ग्रीक्स, ग्रीक्स का भी अपना मजा है। आपको पता है डेल्टा, गामा, थीटा, वेगा और रो। तो हमें डेल्टा और थीटा देखना होता है, गामा तो कभी-कभी मूव आता है। अब डेल्टा देखो क्या है। बाय the way delta का आप यूज सीख सकते हो किसी भी ऑप्शन में कैसे प्रीमियम कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे जैसे डेल्टा, अब डेल्टा क्या है, जैसे डेल्टा अगर 5 का है तो इसका मतलब क्या है, अगर आपका स्पॉट 100 पॉइंट भागेगा तो उस स्ट्राइक का प्रीमियम 50 रुपये भागेगा, डेल्टा क्योंकि 5 है। तो सिंपली क्या कर सकते हो, जो स्ट्राइक प्राइस का डेल्टा है, जैसे यहाँ पे देखो अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ किसका, मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ 17,000 का पुट का। तो 17,000 का पुट अगर यहाँ से निफ्टी देखो अभी यहाँ पे क्या है 16,972 है, तो अगर यहाँ से 100 पॉइंट नीचे जाएगी यानी 16,972 से 16,872 चली जाएगी, यानी कि 100 पॉइंट नीचे जाएगी। तो मेरे ये कॉल, ये मेरे पुट ऑप्शन का 17,000 के पुट ऑप्शन का प्रीमियम जो अभी 80 रुपये चल रहा है वो कितना बढ़ेगा मुझे पता करना है। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, ये जो 100 रुपीज़ है मेरा, ये मैं 0.5 में मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो मेरा सीधे सीधे 50 पॉइंट का वैल्यू निकल के आ जाएगा। मतलब कि अगर मेरा निफ्टी 100 पॉइंट यहाँ से नीचे जाएगा तो ये मेरा पुट ऑप्शन का प्रीमियम 80 से 50 रुपये बढ़ जाएगा, जो कि हो जाएगा 130 रुपये। तो ऐसे हम टारगेट को कैलकुलेट कर सकते हैं पुट साइड में, और अगर ऊपर जाना है तो कॉल साइड में। तो ये एक डेल्टा का यूज़ होता है। बाकी आप लोग अगर ग्रीक को जानते हो तो यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हो। इसका पूरा डिटेल अपने कोर्सेज में सिखाता हूँ, या तो फिर आप किसी का भी वीडियो देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये पॉइंट है इसका। बट अभी बोनस पॉइंट बाकी है। बोनस पॉइंट जो है वो बहुत ही जरूरी है। तो मैं यहाँ पे ओआई पे आ जाता हूँ फिर से। अब मैं बताता हूँ कि मैंने कहा था ना कि एक चीज़ है जो शेरखान ही प्रोवाइड कर रहा है अपने ब्रोकर को, बाइक बाकी कोई ब्रोकर नहीं कर रहा है, सिर्फ फ्री आपको ये चीज़ फ्री में भी मिल रही है। वो चीज़ है, आप यहाँ पे क्लिक करो, ये देखो इस वाली चीज़ पे जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ओपन इंटरेस्ट दिखेगा, जैसा कि ऑप्स्टा वाला प्लेटफॉर्म आपको अगर याद होगा तो आपको दिखता होगा ऑप्स्टा ऑप्शन का। ओके, तो ये चीज़ देखो, बाय the way ऑप्स्टा आपका क्या है, फ्री वाला तो है नहीं, पेड वो देता है, हमेशा पेड चीज़ होता है, और अगर 15 मिनट फ्री होता है, मतलब 15 मिनट डिले होता है फ्री में, यहाँ पे आपको फ्री मिल जाएगा। और ये 3 मिनट में अपडेट हो जाता है, फास्टेस्ट इन इंडिया। ओके, अब यहाँ पे देखो इसका बेनिफिट क्या है। तो यहाँ पे आप सिंपली पता कर सकते हो कि किस स्ट्राइक में कॉल ज़्यादा है, किस स्ट्राइक में पुट ज़्यादा है। अब इसका बोलोगे सर जी इस्तेमाल क्या है, सो जो नए लोग हैं उनको बता दूं, कॉल ज़्यादा है तो मतलब मार्केट बेरिश है वहाँ पे उस स्ट्राइक प्राइस तक, और पुट ज़्यादा है तो उस स्ट्राइक प्राइस तक बुलिश है। ओके, सो ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। बट बट बोनस पॉइंट क्या है? सो बोनस पॉइंट है ये चेंज, वाई चेंज। ये चीज़ आपको हमेशा हर जगह जहां भी देखोगे आपको फ्री नहीं मिलेगी, पेड ही मिलेगी। ये चीज़ आपको पेड मिलेगी, ये बात याद रखो। सो सिंपल सा लॉजिक है। अच्छा, अब यहाँ पे कुछ लोग ये सोच सकते हो कि भाई सर जी ये सत्रह पचास की है, सत्रह दो सौ की है, तो सिंपली इसको कैलकुलेट करना सीखो जरा। देखो जैसे ये सत्रह हज़ार पचास की है, ये वाली देखो सत्रह हज़ार, ये वाली सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी की स्ट्राइक है। सो ये सत्रह एक सौ, ये सत्रह एक सौ पचास, ये सत्रह दो सौ, ऐसे ऐसे आप कैलकुलेट कर सकते हो। अगर आप चाहो तो इसको यहाँ पे थोड़ा ऐसे बड़े करके ऐसे कर दोगे तो आई थिंक मेरा ये स्क्रीन बराबर कैप्चर नहीं करेगा, तो यहाँ पे आपको और ज़्यादा मिल जाएगी ये डिटेल। ओके, बट मैं ऐसे ही करता हूँ ताकि मैं आपको समझा सकूँ, वीडियो अच्छे से बने। अब देखो यहाँ पे, सो ये ओपन इंटरेस्ट आपका ज़्यादा है, तो अगर ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड ज़्यादा है तो मार्केट बेरिश है, अगर ओपन इंटरेस्ट पुट साइड ज़्यादा है तो मार्केट बुलिश है, ये आप मान के चलो। ओके, प्लस सपोर्ट रेजिस्टेंस, तो यहाँ पे देखो जैसे ये वाली स्ट्राइक है, तो ये वाली स्ट्राइक है सत्रह हज़ार पचास है, तो मतलब सत्रह हज़ार की, तो ये सत्रह हज़ार की स्ट्राइक है। इसमें देखो कॉल का वाई ज़्यादा है, पुट का वाई कम है। ये जो ग्रीन कलर का है ये पुट का वाई है, जो रेड कलर का है कॉल का वाई है। तो यहाँ पे आप देखो कि कॉल का वाई ज़्यादा है किस स्ट्राइक प्राइस पे, सत्रह हज़ार के स्ट्राइक प्राइस में। देख रहे हो ना आप, कॉल का डंडा बड़ा है, सो डंडा बड़ा इसका मतलब वहाँ पे कॉल का स्ट्राइक ज़्यादा है। यहाँ पे सिक्सटी मतलब सिक्सटी लाख, ओके, यहाँ पे देखो इन लैक्स लिखा हुआ है, तो सिक्सटी मतलब सिक्सटी लाख, नाइन्टी मतलब नाइन्टी लाख, जैसे कि मतलब सत्रह हज़ार दो सौ की जो स्ट्राइक है उसमें नब्बे लाख का कॉल का ओपन इंटरेस्ट है, ऐसे आप पता कर सकते हो। सो यहाँ पे कॉल का वाई ज़्यादा है सत्रह हज़ार के स्ट्राइक प्राइस में, इसका मतलब मार्केट बेरिश रहेगा और सत्रह हज़ार एक सौ के नीचे क्लोज होने की पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पे मैंने आपको ये लॉजिक बता दिया। अब सुबह सुबह हम कैसे पता कर सकते हैं कि मार्केट कहाँ जाएगा, तो ये मैं आपको लॉजिक बता देता हूँ, बड़ा ही ईजी है, ये चीज़ मैं फ्री बता रहा हूँ। सो लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करिएगा, क्योंकि ये चीज़ फ्री में कोई बताता नहीं है, पहला पॉइंट, और ना ही कोई ब्रोकर आपको ये चीज़ फ्री में देता है। ओके, तो मैं थोड़ा सा इसको अपना ये Telegram Channel आप अगर ज्वाइन नहीं किया हो तो आप Telegram Channel ज्वाइन कर लो, लिंक मैंने इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे रखी है, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, और अगर ना भी मिले तो सिंपली टेलीग्राम पर जाकर के Stockia इन्वेस्ट सर्च करोगे तो आपको आ जाएगा, वहाँ पर आप उसको देख करके ज्वाइन कर लीजिए। अब यहाँ पे देखो सुबह सुबह मार्केट अगर ओपन होता है तो बीस पच्चीस मिनट रुक जाओ, वेट करो, आप ये देखो कि किस साइड में ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट चेंज हुआ है, मतलब चेंज हुआ है तो मतलब क्या, जैसे कॉल ज़्यादा बढ़ा है ना, यहाँ पे देखो कॉल का डंडा बढ़ा है तो इसका मतलब कॉल ज़्यादा बढ़ा हुआ है। सो हमें इंक्रीज देखना है, तो जिस साइड ज़्यादा बढ़ा हुआ होगा उसी साइड आपको ट्रेड करना है, मतलब मतलब उसके अगेंस्ट कॉल बढ़ा हुआ है तो आपको पुट साइड ट्रेड करना है, और पुट बढ़ा हुआ है तो आपको कॉल साइड ट्रेड करना है। ये मैं आपको फ्री दे रहा हूँ अपना ज्ञान। ओके, ये चीज़ कहाँ से मिलेगी, सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करोगे, इसके ऊपर इस जगह पे क्लिक करोगे तो आपको आ जाएगी। चलिए अब मैं फिर से एक स्टेप पीछे चलता हूँ, मैं आ जाता हूँ अगेन निफ्टी में आ गया, एडवांस ऑप्शन चेन पे मैंने क्लिक कर दिया, फिर मैं यहाँ पे ऊपर क्लिक कर दूंगा, यहाँ पे और इस पर जब मैं क्लिक कर दूंगा तो ये मेरा आ जाएगा यहाँ पे ये चीज़। ओके, सो यहाँ पे मैं चाहूँ तो इसको इस पे ऊपर क्लिक करके एक्सपेंड कर सकता हूँ, मोबाइल को आ, उसको घुमाऊंगा तो वैसा हो जाएगा। ओके, पॉइंट है। अब यहाँ पे जी बढ़ा होगा उस साइड हमें उसके अगेंस्ट ट्रेड करना है। कॉल बढ़ाए तो पुट लेना है और पुट बढ़ाए तो कॉल लेना है, अगर आप बायर हो तब, और अगर आप सेलर हो तो उसके साइड ही ट्रेड करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन चेन में हेल्प मिल जाएगी कहाँ पे बाई, और स्ट्राइक प्राइस में कंफ्यूजन हो तो मैंने बता दिया, जैसे सोलह हज़ार छः सौ है तो ये सोलह हज़ार छः सौ पचास का है, ये सोलह हज़ार सात सौ का, ये सोलह हज़ार सात सौ पचास का है। ऐसे आप फिफ्टी के मल्टीपल में कर सकते हो, क्योंकि जो निफ्टी है उसका फिफ्टी के मल्टीपल में स्ट्राइक है। यहाँ पे आप एक्सपायरी भी चेंज कर सकते हो, अगले एक्सपायरी में भी आप देख सकते हो। ओके, सो ये एक पॉइंट है, फ्री फीचर है, तीन मिनट में अपडेट हो जाएगा डाट डेटा, आप इसको यूज़ करिए। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, और अगर आपका शेरखान रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कंफ्यूजन है, कोई प्रॉब्लम है, आपको हेल्प नहीं मिल रही, आपका आर एम आपको हेल्प नहीं कर रहा है, आपके जो ब्रांच मैनेजर वहाँ से आपको सपोर्ट नहीं मिला है, तो आप मुझे हेल्प कर सक के लिए कॉल कर सकते हो, मैं आपको हेल्प करूँगा। सो अभी के लिए इतना ही। Thank you and wishing you all the best.